So hello everyone, welcome back to I smart study point. तो देखिए आज का जो क्वेश्चन होगा वेरी इंपॉर्टेंट होगा board exam 2022 के रिगार्डिंग Class 12 Physics का है, ठीक है। और बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हमने बना दिए हैं, अगर आप वो इंपॉर्टेंट टॉपिक भी कर लेते हैं तो आपके सत्तर परसेंट नंबर आसानी से आ जाएंगे, सत्तर से नब्बे परसेंट, ठीक है। उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, Chemistry और Physics दोनों का, ठीक है। देखिए आज का क्वेश्चन क्या है, दो धनावेश चार इलेक्ट्रॉन तथा एक इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से एल दूरी पर स्थित हैं। यानी कि देखिए एक कितने का है फोर ई और दूसरा कितने का है केवल एक ई। तो ये दोनों जो हैं एक दूसरे से कितने कितनी दूरी पर स्थित हैं, एल दूरी पर, एल दूरी पर स्थित हैं। एक तीसरा आवेश क्यू इनके बीच किस तरह से रखा जाए जिस जिससे जिससे कि वह संतुलन में रहे। यानी कि बात कराए कि एक तीसरा आवेश है क्यू, तो इस क्यू को हम इन दोनों के बीच में कहाँ रखें कि इन दोनों पे कोई फर्क नहीं पड़े, यानी कि ये संतुलन अवस्था में अपनी रहें, ठीक है। तो हम इसको मान लेते हैं यहाँ रख दिया हमने क्यू को, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या बोला है, हमने मान लिया, माना तीसरे आवेश क्यू को दोनों आवेशों के बीच प्रथम आवेश से आर मीटर की दूरी पर रखा जाता है। यानी कि देखिए प्रथम आवेश ये है तो इससे आर मीटर की दूरी पर, यानी कि आर मीटर की दूरी पर ऐसे रख दिया हमने, ठीक है। आर मीटर की दूरी पर हो गया ना, आर मीटर की दूरी पर रख दिया। तो इस स्थिति में इस आवेश की दूसरे आवेश से दूरी, तो देखिए इस स्थिति में जो ये आवेश है इसकी दूसरे आवेश से दूरी क्या होगी, सीधी बात है एल माइनस आर होगी। क्यों होगी, एल माइनस आर ही तो होगी भाई, टोटल दूरी तो एल है और यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमने आर मान ली, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी ऑटोमेटिकली एल में से इस आर को घटा देंगे तो एल माइनस आर होगी, ठीक है। संतुलन की अवस्था में आवेश क्यू पर लगने वाला बल समान होगा। अगर ये दोनों संतुलन में रहेंगे तो इस पे जो बल लगेगा क्यू पर वो क्या होगा, वो समान रहेगा, ठीक है। यानी कि F है तो F ही रहेगा, अगर दो न्यूटन का लग रहा है तो दो न्यूटन का ही मतलब लगेगा, ठीक है। यानी कि अगर F बल लग रहा है उस पर तो दोनों पे F ही लगेगा। अब देखिए कूलाम के नियम से हम क्या जानते थे, F बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, यानी कि दो आवेश होते थे, ठीक है। तो हमने पहले क्या कराया कि इन दोनों आवेशों के बीच जो बल लगा है वो लिया है क्यू और फोर ई, ठीक है। तो one upon four pi epsilon naught इस वाले एफ के बराबर चल रहे हैं, दोनों में समान है ना, तो एफ बराबर एफ कर लिया हमने। तो one upon four pi epsilon naught four E into Q upon R square होता है दूरी, ठीक है। तो इन दोनों के बीच की तो दूरी भी आर थी, दोनों के बीच की दूरी आर थी ना, तो आर स्क्वायर ही रहेगा। और क्यू वन क्यू टू की जगह क्या है, दो आवेश हैं, फोर ई और एक क्यू, ठीक है, क्लियर है ना, बराबर। अब इस वाले एफ की जगह पे one upon four pi epsilon naught, अब देखिए आवेश क्या थे, क्यू वन क्यू टू थे ना, यहाँ पे दोनों आवेश क्या है, एक क्यू है और एक ई है, तो हमने लिख दिया E into Q, Q one Q two गुणा में होते हैं ना, तो ई इंटू क्यू अपॉन ये एल माइनस आर क्यों आया, क्योंकि इन इनके बीच की दूरी क्या है, एल माइनस आर, तो एल माइनस आर का होल स्क्वायर, क्लियर है। अब इससे ये कट गया, ठीक है, इससे ये कट गया अपना।
बचता क्या है, इधर देखिए यहाँ पे फोर ई इंटू क्यू बटे में आर स्क्वायर, ठीक है, बराबर इधर क्या बचता है अपना ई इंटू क्यू बटे में एल माइनस आर का होल स्क्वायर, ठीक है। तो अब इसको न्यू पेज में लिख लेते हैं, फिर आपको सॉल्व करके दिखाते हैं। अब देखिए हमें क्या करना है, इस ई इंटू क्यू को यहाँ पे गुणा में एक तो हो गई ना, तो इस ई इंटू क्यू को दोनों को इसके गुणा में बटे में ले आते हैं। तो यहाँ पर जाएगा ये फोर ई, पेन को पता नहीं क्या हो गया आज, ठीक है, फोर ई इंटू क्यू, ठीक है, अपॉन ये आ गया आपका इधर ई इंटू क्यू आपका इधर आ गया और इसके गुणा में है आर स्क्वायर, ठीक है, बराबर यहाँ पे एक बचेगा अपॉन में एल माइनस आर का होल स्क्वायर, ठीक है। इससे ये कैंसिल, यहाँ बचा फोर अपॉन में आर स्क्वायर बराबर one upon L minus R का होल स्क्वायर। अब इसको इधर गुणा में भेज दीजिए और इसको इधर भेज दीजिए, क्लियर है। तो यहाँ पर जाएगा, देखिए ये इधर जाएगा फोर ब्रैकेट में एल माइनस आर का होल स्क्वायर बराबर इधर क्या रहेगा खाली आर स्क्वायर, क्लियर है, आसान है बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए यहाँ तक। तो अब देखिए इस चार को मैं लिख सकता हूँ दो का स्क्वायर, फिर क्या है एल माइनस आर का होल स्क्वायर बराबर आर का स्क्वायर। अब देखिए इस टो, टोटल को मैं क्या लिख सकता हूँ, ध्यान से देखिएगा, यहाँ टोटल को मैं लिख सकता हूँ टू इंटू फिर ब्रैकेट में एल माइनस आर और इसका पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है, दोनों का स्क्वायर है, दोनों का स्क्वायर कर दिया मैंने, बराबर आर का स्क्वायर। इस स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, यहाँ बचेगा two into L minus R बराबर आर, ठीक है, आसान है। अब सिंपल, अब देखिए बिल्कुल इजी हो गया है, इसको इधर कर देते हैं थोड़ा, इसके अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, हो जाएगा टू एल फिर माइनस इसकी इससे भी होगी टू आर बराबर क्या रहेगा आर, ठीक है, इसको इधर भेज दीजिए तो यहाँ पर जाएगा टू एल बराबर कितना, इधर जाएगा तो ये जाएगा अपने पास प्लस में चला जाएगा इधर, तो हो जाएगा थ्री आर. अब हमें तो आर की वैल्यू चाहिए थी तो ये इसके बट्टे में आ जाएगा, तो आर बराबर कितना हो जाएगा टू एल अपॉन थ्री। तो इतने मीटर की दूरी पर रखा जाएगा ताकि वो जो दोनों आवेश थे अपने वो संतुलन की अवस्था में रहेंगे, ठीक है। कौन से दोनों, जो ये दोनों आवेश थे, यानी कि तीसरा आवेश इससे इतने मीटर की दूरी पर रखा जाएगा टू एल अपॉन थ्री, ठीक है। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।